अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमने नंबर सिस्टम का इंट्रोडक्शन पढ़ लिया था। तो उसके बाद अभी जो है ना हम क्वेश्चन करेंगे जो mcqs टाइप होंगे, जो ज़्यादातर जो है ना apptitude TEST की Preparation के लिए आते हैं ऐसे क्वेश्चन। तो आज हम ये क्वेश्चन जो है ना करेंगे, ठीक है। अब क्वेश्चन ये कह रहा है कि how many numbers between 200 and 500 are divisible by 13, यानी कि ऐसे कितने नंबर हैं जो 200 से लेके 500 तक, यानी कि इनके बीच में ऐसे कितने नंबर्स हैं जो डिविजिबल होते हों किससे, 13 से, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम क्या करेंगे, क्योंकि इसका एक मेथड है, वो मेथड ये है कि 13 से डिविजिबल होना चाहिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो है ना हम क्या करेंगे, 200 को डिवाइड कराएंगे किससे, 13 से, ठीक है। आ, 200 डिविजिबल बाय 13, ठीक है। तो अगर मैं इसको यानी कि थोड़ा एक्सपेंड करके लिखना चाहूँ तो इसको मैं इस तरह लिख सकता हूँ, 15 प्लस 5 डिवाइडेड बाय 13, ठीक है। ये हो गया, क्योंकि 13 मल्टीप्लाई बाय 15 हमारे पास आ जाता है 195 प्लस 5 डिवाइडेड बाय 13, ठीक है। तो दोस्तों अभी आप लोग देखेंगे कि ठीक है, तो इसका जो आंसर आ रहा है वो आंसर हमारा क्या आ रहा है, हाँ, यानी कि 15 ऐसा नंबर है जो यानी कि वो हो सकता है डिविजिबल हो सकता है, यानी कि अब उसके बाद जो दूसरा नंबर हमें गिवन है वो दूसरा नंबर हमें ये गिवन है कि 500, तो हम क्या करेंगे 500 को भी डिवाइड करा देंगे 13 से, ठीक है। इसको एक्सपेंड करके लिखेंगे तो 38 प्लस 6 डिवाइडेड बाय 13, ठीक है दोस्तों। तो ये हमारा जो 13 आ गया 38, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों नंबरों को एक दूसरे से क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। सब्ट्रैक्ट किस तरह करेंगे, 38 माइनस 15, तो आंसर हमारा क्या आ गया 23, ठीक है। तो 23, अ, हमारा आंसर है, यानी कि ऐसे कितने नंबर्स हैं जो इन दोनों के बीच में 200 से लेके 500 के, अ, अंदर ऐसे कौन से नंबर हैं जो डिविजिबल होते हों किससे, 13 से, ठीक है। तो वो हमने इसको, अ, लिख लिया है, तो हमारा जो आंसर आ गया है, सोल्व कर लिया है, तो हमारा जो अब आंसर आया है वो आंसर हमारा क्या है 23। तो इसमें 23 हमारा क्या है, A is a correct answer, ठीक है। हमारा आंसर क्या है, ए हमारा करेक्ट आंसर है, ठीक है दोस्तों। आप लोगों को ये चीज़ समझ में आया होगा। तो, आ, इस तरह के और भी सवाल हम करेंगे अपने, अ, लेक्चर सीरीज़ में, तो इंशाल्लाह आप लोग इसे देखते रहें। Thank you.